हाँ जी नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब। दोस्तों आपका हमारे अपने YouTube channel Vijay e classes पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आप सभी के लिए ब्रेकिंग न्यूज़ लेकर आया हूँ। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड आयोग द्वारा एक नोटिस जारी किया है, प्रेस नोट जारी किया है। चलिए दोस्तों आपको बताता हूँ क्या ये नोटिस है, किस बारे में दिया गया है, संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर देने वाला हूँ। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर करें। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड आयोग द्वारा एक नोटिस जारी किया है। तेरह दिसंबर 2021 को यह नोटिस जारी किया है। कार्यालय आदेश पटवार भर्ती परीक्षा 2021 दिनांक 23 अक्टूबर 2021 व 24 अक्टूबर 2021 को चार चरणों में आयोजित की गई थी। उक्त भर्ती परीक्षा में Normalization की प्रक्रिया अपनाते हुए परिणाम घोषित किया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, पटवार भर्ती में चार चरणों में हुई परीक्षा को Normalization की प्रक्रिया अपनाते हुए परिणाम घोषित किया है। ये प्रेस नोट जारी किया है कि Normalization होगा। विद्यार्थियों की मांग थी कि भर्ती परीक्षा में Normalization करवाया जाए, बहुत से स्टूडेंट्स की मांग थी। तो आप सभी के लिए खुशखबरी है कि पटवार जो भर्ती है दो चरण दो दिनों के अंदर चार चरणों में जो परीक्षा हुई थी तेईस व चौबीस अक्टूबर को, उक्त भर्ती परीक्षा में Normalization की प्रक्रिया अपनाते हुए परिणाम को घोषित किया जाएगा। जल्द ये परिणाम इस दिसंबर माह में घोषित कर दिया जाएगा और Normalization की प्रक्रिया अपनाते हुए ये परिणाम घोषित किया जाएगा। ये अभी अभी प्रेस नोट जारी हुआ है दोस्तों, ये देखिए आप देख सकते हैं कि यह तेरह तारीख को ये प्रेस नोट जारी हुआ है। तेरह दिसंबर यानी आज ही के तारीख को ये प्रेस नोट जारी हुआ है। कार्यालय आदेश है कर्मचारी चयन बोर्ड आयोग द्वारा यह निर्देश दिए गए हैं कि पटवार भर्ती 2021 दिनांक तेईस दस दो हज़ार इक्कीस व चौबीस दस दो हज़ार इक्कीस को चार चरणों में आयोजित की गई थी। उक्त भर्ती परीक्षा में Normalization की प्रक्रिया अपनाते हुए परिणाम घोषित किया जाएगा। ये परिणाम दिसंबर माह में घोषित हो जाएगा दोस्तों। अभी थोड़े दिनों पहले आए थे, लगभग 25 दिनों के अंदर परिणाम घोषित कर दिया जाएगा। तो आप सभी के लिए खुशखबरी है कि पटवार जो भर्ती परीक्षा में Normalization की प्रक्रिया को अपनाते हुए परिणाम घोषित किया जाएगा। यहाँ साफ साफ दिया गया है कि जो पटवार भर्ती परीक्षा में Normalization की प्रक्रिया अपनाते हुए परिणाम घोषित किया जाएगा। तो दोस्तों आप सभी के लिए खुशखबरी है। राजस्थान केंद्र और अन्य प्रतियोगिता परीक्षाओं की तैयारी करने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ वो बेल आइकन को भी दबा लें ताकि आपको हमारे चैनल पर जो भी वीडियो अपलोड की जाए उसका नोटिफिकेशन तुरंत प्राप्त हो जाए। धन्यवाद दोस्तों।